प्रणाम। कल 21 फरवरी है। अभी आठ दिन पहले, छः दिन पहले एक बहुत बड़ा नाटक खत्म हुआ है 14 फरवरी का। लोग वैलेंटाइंस डे के नाम से मनाते हैं। फरवरी में कल एक महान गौरव का दिन है, 21 फरवरी। क्या महान गौरव का दिन है, आइए उस पर चर्चा कर लेते हैं। अट्ठारह में क्रांति हुई थी और अट्ठारह के बहुत सारे क्रांतिकारी और नायकों के बीच में एक अद्भुत नायिका ने जन्म लिया था, जिन्हें लोग रानी लक्ष्मीबाई के नाम से जानते हैं। रानी लक्ष्मीबाई ने घोषणा कर दी थी, मैं अपनी झांसी नहीं दूँगी, और मरते दम तक उन्होंने अंग्रेजों के सामने घुटने नहीं टेके। दुनिया की सबसे ताकतवर ब्रितानिया हुकूमत को 20 साल की एक लड़की ने चेतावनी दी, चुनौती दी और उसके सामने चुनौती बनकर खड़ी हो गई। उत्तर भारत में ठीक उसी तरह जैसे रानी लक्ष्मीबाई का जो स्थान है, अट्ठारह की क्रांति से लगभग 33 साल पहले, जब अट्ठारह की क्रांति ने जन्म भी नहीं लिया था, दक्षिण भारत के कर्नाटक में कित्तूर नाम का एक राज्य था, जहां की एक महारानी थी जिनका नाम था रानी चेन्नम्मा। हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने उनका नाम सुना हो। रानी चेन्नम्मा 1778 में मैसूर में पैदा हुई और ब्याह के बाद, शादी के बाद कित्तूर राज्य में चली गई। इनका जीवन मुश्किलों से भरा हुआ था। इन्होंने एक पुत्र को जन्म दिया, पुत्र जी नहीं पाया और मृत्यु का ग्रास बन गया, और पुत्र के कुछ दिन बाद ही इनके पति भी मर गए। रानी चेन्नम्मा, वैसे उनके पति की कई एक दो रानियां और भी थी, लेकिन रानी चेन्नम्मा क्योंकि बचपन से ही तलवारबाजी, घुड़सवारी, शासन संबंधी विवेचनाएं, दंड विधान, आचार संहिता, इन पर विचार करना, इनके बारे में सोचना, शासन व्यवस्था के बारे में विचार करना, ये बचपन से ही रानी चेन्नम्मा का व्यसन रहा। इसीलिए उन्होंने राजकाज में हस्तक्षेप करना शुरू किया। उन्होंने उनके पति की जो उनसे बड़ी रानी थी, उनका पुत्र था, उनका नाम शिवलिंग था, उन्हें राजगद्दी पर बिठा दिया और शासन शिवलिंग करने लगे। लेकिन शिवलिंग का भी कोई पुत्र नहीं था। उन्होंने एक संबंधी रिश्तेदार के पुत्र गुरुलिंग को गोद ले लिया और शिवलिंग मर गए। अब गुरुलिंग बहुत छोटे थे और रानी चेन्नम्मा ने गुरुलिंग को राज सिंहासन पर बिठाकर शासन व्यवस्था अपने हाथ में ले ली और शासन करना शुरू कर दिया। ऐसे में डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के नाम से अंग्रेजों की एक हड़प नीति थी कि जहां कोई राजकुमार या ना हो, उत्तराधिकारी ना हो, तो उस राज्य को अंग्रेज कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी हड़प लेती थी।
उन्होंने इस हड़प नीति का लेटर रानी चेन्नम्मा के नाम लिख दिया और ये लेटर उन्होंने रानी चेन्नम्मा के राज्य कित्तूर में भेज दिया। लेकिन महारानी चेन्नम्मा ने इस लेटर को धता बताते हुए अपनी वीरता का परिचय दिया और पलटकर उन्होंने घोषणा की कि इस राज्य में पैर रखने की ज़रूरत नहीं है, ये राज्य हमारा है, ये प्रजा हमारी है, इनके दुख और सुख हमारे हैं, इनके सुखों की चिंता करना हमारा काम है, हम अंग्रेज सरकार को यहाँ नहीं घुसने देंगे और मैं अपने राज्य को गुलाम नहीं होने दूंगी। रानी चेन्नम्मा अंग्रेजों के साथ डटकर खड़ी हो गई, अंग्रेजों के खिलाफ डटकर खड़ी हो गई और उन्होंने विद्रोह की घोषणा कर दी। 23 सितंबर 1824 को कित्तूर के किले पर अंग्रेजों ने, वहाँ का जो उस समय का सेनापति था अंग्रेजों का, उसके नेतृत्व में वहाँ अंग्रेजों ने हमला कर दिया। आप आश्चर्य करेंगे, जो सेनापति था वो अंग्रेज नहीं था, भारतीय था। उसके साथ जो सिपाही आए जिन्होंने उस किले पर हमला किया वो भी विदेशी नहीं थे, भारतीय थे। रानी चेन्नम्मा ने पहला दिन उन्होंने घेरा डाल दिया चारों ओर, किले को चारों ओर से घेर लिया। लेकिन अगले दिन सुबह सूर्य के उदय होते ही महारानी चेन्नम्मा मर्दाना वेश में अपने मुट्ठी भर सैनिकों के साथ इन अंग्रेज सैनिकों पर, इन अंग्रेजों के गुलामों पर, इन भारतीय गुलामों पर टूट पड़ी और वह काल की तरह उन पर लपकी, वह वह मृत्यु की तरह उन पर लपकी और यह मृत्यु इन सबको लील गई। अंग्रेज सेना भाग खड़ी हुई। कित्तूर का किला सुरक्षित रहा। लेकिन 3 दिसंबर 1824 को अंग्रेज सरकार ने एक बहुत बड़े सैन्य बल के साथ फिर से कित्तूर के किले को घेर लिया और इस बार रानी अपने लड़ाकों के साथ लड़ती रही अंत तक, जब तक उसके पास एक भी सैनिक बचा तब तक वो लड़ती रही। लेकिन अंततोगत्वा रानी को गिरफ्तार कर लिया गया, रानी कैद हो गई। वहीं कहीं एक किले में 50 साल की आयु में रानी चेन्नम्मा की कैद में ही मृत्यु हो गई। 21 फरवरी अठारह को रानी चेन्नम्मा इस संसार को छोड़कर चली गई। समय बीत गया, हम लोग आज़ाद हुए और आज इस आज़ाद देश में घूमते हैं। लेकिन इस आज़ाद देश में हम अंग्रेज़ों ही की संस्कृति को फॉलो करते हैं, अंग्रेज़ों ही की संस्कृति की प्रशंसा प्रशंसा करते हैं, उसे ही अपने जीवन में आत्मसात करने का प्रयास करते हैं। याद रखना मित्रों, यदि रानी चेन्नम्मा जैसी अनेक वीरांगनाओं की कथाएं इतिहास के पन्नों में दबकर लुप्त हो गई तो तुम्हारी संस, तुम्हारी संतानें अपनी संस्कृति को भूल जाएंगी और इन्हीं विदेशी संस्कृतियों का अनुपालन करते करते एक दिन ये फिर से गुलाम होंगी। और जिस दिन फिर से गुलाम होंगी, जब रानी चेन्नम्मा की और उनके जैसी वीरांगनाओं की दास्तानें इतिहास के पन्नों में लुप्त हो गई, तब कौन उन्हें वीरत्व की प्रेरणा देगा, तब कौन उन्हें साहस की प्रेरणा देगा, कौन उन्हें उसे गुलामी से आज़ादी की ओर लेकर जाएगा। इसलिए मित्रों, यदि बचाना चाहते हो इस संस्कृति को, आने वाली संतति का रक्षण करना चाहता हो, चाहते हो, तो अपनी संस्कृति, अपने इतिहास, अपने गौरव को जिंदा रखो, अपने इतिहास को स्मरण करो, मूर्खताओं में फंसने की आवश्यकता नहीं है। बहुत धन्यवाद, प्रणाम।